आप सभी लोगों ने 1971 के युद्ध के बारे में सुना होगा, जो आप देखते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था और उसमें एक नया देश उभर कर सामने आया था, नए देश का जन्म हुआ था, वो था बांग्लादेश। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। और पहले आपको बता दूं कि पाकिस्तान हो या आपका बांग्लादेश हो, ये भारत का हिस्सा हुआ करते थे। लेकिन 1947 में हम लोग आज़ाद होते हैं और पाकिस्तान हमसे अलग हो जाता है, भारत से अलग अलग हो जाता है और पाकिस्तान के हिस्से में ये हिस्सा जाता है और ये बांग्लादेश भी पाकिस्तान को मिलता है। लेकिन 1971 में जब युद्ध होता है तो हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी उस समय, उन्होंने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे, बांग्लादेश को एक नया देश बना दिया था। तो आज हम लोग बांग्लादेश के बनने की और 1971 के युद्ध की क्या कहानी है उसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और मुझे लगता है कि हमारे भारत के बीच हुआ था और पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी थी, तो उसमें आप लोगों को मालूम होना चाहिए उसके बारे में। देखिए, अगर पाकिस्तान से देखें तो लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर हो, पंजाब, राजस्थान, गुजरात की सीमा लगती है। और बांग्लादेश से देखें तो पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की सीमा लगती है। और ये कुछ पिक्चर्स भी आप लोग देख रहे हैं। अंत में जब पाकिस्तान हार गया था तो उसने सिग्नेचर किए थे, हस्ताक्षर किए थे, अपनी हार स्वीकार की थी। तो 1971 का साल भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश के इतिहास में काफी अहमियत रखता है। और उसी साल भारत ने पाकिस्तान को वह जख्म दिया जिसकी टीस पाकिस्तान को हमेशा महसूस होती रहेगी और रही है। इसलिए आप देखते हैं कि अशांति फैलाने की कोशिश भी करता रहता है। बांग्लादेश की बात करें तो यह वही साल था जब दुनिया के नक्शे में एक नया देश बांग्लादेश के स्वतंत्र देश के रूप में उभरा था। और 1971 की इस उस इतिहास बदलने वाली युद्ध की शुरुआत 3 दिसंबर 1971 को हुई थी और बहुत ही कम समय में आप देखिए घुटने टेक दिए थे पाकिस्तान ने। पहले आप लोग शेख मुजीबुर रहमान का संघर्ष देख लीजिए। तो शेख मुजीबुर रहमान पूर्वी पाकिस्तान की स्वायत्तता के लिए शुरू से संघर्ष कर रहे थे, यानी कि पश्चिमी पाकिस्तान कहने का मतलब है बांग्लादेश की बात हो रही है, ठीक है। और आप देखेंगे कि इन सब बातों उन्होंने इसके लिए छह सूत्री कार्यक्रम की घोषणा की। किसने? शेख मुजीबुर रहमान ने। इन सब बातों में से वह पाकिस्तानी शासन की आंखों की किरकिरी बन चुके थे और साथ ही कुछ अन्य बंगला बंगाली नेता भी पाकिस्तान के निशाने पर थे और उनके दमन के लिए और बगावत की आवाज को हमेशा से दबाने के मकसद से शेख मुजीबुर रहमान और अन्य बंगला बंगाली नेताओं पर अलगाववादी आंदोलन के लिए मुकदमा चलाया गया।
लेकिन पाकिस्तान की यह चाल खुद उसमें भारी पड़ गई और मुजीबुर रहमान इससे पूर्व पाकिस्तान के लोगों की नज़र में हीरो बन गए। कहने का मतलब यह है कि बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर शेख मुजीबुर रहमान और उनके कुछ साथी बात करते हैं, संघर्ष करते हैं, छह सूत्री कार्यक्रम की घोषणा करते हैं और इससे क्या होता है कि पाकिस्तान की नज़रों में एक खटकने लगते हैं और इन पर ये अलगाववादी आंदोलन को लेकर मुकदमा दायर कर देते हैं, चलाते हैं। और इससे क्या रहता है कि जो बांग्लादेश है आज के समय में, जिसे आप देखिए पूर्वी पाकिस्तान कहते थे पहले, इनकी नज़रों में, यहाँ के लोगों की नज़रों में शेख मुजीबुर रहमान, मुजीबी मुजीबुर रहमान एक हीरो बन जाते हैं, लीडर बन जाते हैं। और लेकिन आप देखेंगे कि मुजीबुर रहमान इससे पूर्व पाकिस्तान के लोगों की नज़रों में हीरो बन जाते हैं, इससे पाकिस्तान बैकफुट पर आ जाता है और मुजीबुर रहमान के खिलाफ षड्यंत्र के केस को वापस लेता है। कौन? पाकिस्तान। पाकिस्तान में 1970 का चुनाव होता है और पाकिस्तान में 1970 का चुनाव बांग्लादेश की स्थिति के लिए काफी अहम साबित हुआ। इस चुनाव में मुजीबुर रहमान की पार्टी पूर्वी पाकिस्तान आवामी लीग ने जबरदस्त जीत हासिल की और वो पूर्वी पाकिस्तान की एक सौ उनहत्तर में से एक सौ सड़सठ सीटें मुजीब की पार्टी को मिली। यानी कि यहाँ के लोग भी चाहते हैं कि एक हमारा नया देश बने जो बांग्लादेश था, ठीक है। इसकी आज़ादी की लड़ाई यहाँ दिख रही थी, क्योंकि पूर्वी पाकिस्तान में टोटल एक सौ उनहत्तर सीटों में से एक सौ सड़सठ सीटें मुजीब की पार्टी को मिलती है और 313 सीटों वाली पाकिस्तानी संसद में मुजीब मुजीब के पास सरकार बनाने के लिए जबरदस्त बहुमत था। लेकिन पाकिस्तान को कंट्रोल कर रहे पश्चिमी पाकिस्तान के लीडरों और सैन्य शासन को यह गवारा नहीं हुआ। पाकिस्तान में आप देखेंगे कि जो सैनिक सैनिक होते हैं, सेनापति होते हैं, वो भी राजनीति करते हैं और मुजीब पाकिस्तान पर शासन करे और ये यहाँ के लोगों को, पाकिस्तान के और यहाँ के जो सेना अध्यक्ष थे उन्हें अच्छा नहीं लग रहा था। और मुजीब के साथ इस धोखे से पूर्वी पाकिस्तान में बगावत की आग तेज हो गई। लोग सड़क पर उतरकर आंदोलन करने लगे और पाकिस्तान के सत्ता प्रतिष्ठान ने पूर्वी पाकिस्तान में विद्रोह को कुचलने के लिए सेना को बुला लिया। क्या सेना का प्रयोग किया? पाक की सेना के द्वारा यहाँ लोगों पर पूर्वी पाकिस्तान यानी कि आज के बांग्लादेश पर अत्याचार किया जाता है, यहाँ के लोगों को मारा पीटा जाता है। पूर्वी पाकिस्तान में आज़ादी का आंदोलन दिन ब दिन तेज होता जा रहा था। पाकिस्तान की सेना ने आंदोलन को दबाने के लिए अत्याचार का सहारा लिया और मार्च 1971 में पाकिस्तानी सेना ने क्रूरतापूर्वक अभियान शुरू किया और पूर्वी बंगाल में बड़े पैमाने पर अत्याचार किए गए और हत्या और रेप की इंतहा हो गई और मुजीब को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तारी और टॉर्चर से बचने के लिए बड़ी संख्या में आवामी लीग के सदस्य भागकर भारत आ जाते हैं। अब आप देखिए पड़ोसी हमारा शुरू में पाकिस्तानी सेना की चार इन्फेंट्री ब्रिगेड अभियान की में शामिल थी, लेकिन बाद में उनकी संख्या बढ़ती चली गई। भारत में शरणार्थी संकट बढ़ने लगा और एक साल से भी कम समय के अंदर बांग्लादेश से करीब एक करोड़, कितना, एक करोड़ शरणार्थी लोग भारत भागकर भारत के पश्चिम बंगाल में शरण ले लेते हैं और इससे भारत व पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करने का दबाव बढ़ जाता है। और भारत हस्तक्षेप कब करता है? मार्च, माना जाता है कि मार्च 1971 के अंत में भारत सरकार ने मुक्त वाहिनी की मदद करने का फैसला किया और मुक्त वाहिनी दरअसल पाकिस्तान से बांग्लादेश को आजाद कराने वाली पूर्वी पाकिस्तान की सेना थी, बांग्लादेश की सेना थी। और मुक्त वाहिनी में पूर्वी पाकिस्तान के सैनिक और हजारों नागरिक शामिल थे। और 31 मार्च 1971 को इंदिरा गांधी ने भारतीय संसद में संसद में भाषण देते हुए पूर्वी बंगाल के लोगों की मदद की बात कही और 29 जुलाई 1971 को भारतीय संसद में संसद में सार्वजनिक रूप से पूर्वी बंगाल के लड़, लड़ाकों या लड़कों की मदद करने का घोषणा की। भारतीय सेना ने अपनी तरफ से तैयारी शुरू की और इस तैयारी में मुक्त वाहिनी के लड़ाकों को प्रशिक्षण देना भी शामिल था। तो भारत अब आप देखिए बांग्लादेश की लड़ाई के लिए उन्हें प्रशिक्षण देता है, उन्हें मदद करता है। अक्टूबर नवंबर 1971 के महीने में भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और उनके सलाहकारों ने यूरोप अमेरिका का दौरा किया और उन्होंने दुनिया के लीडरों के सामने भारत भारत के नजरिए को रखा। लेकिन इंदिरा गांधी अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन के बीच बातचीत किसी नतीजे पर नहीं पहुंची और निक्सन ने मुजीबुर रहमान की रिहाई के लिए कुछ भी करने से हाथ खड़ा कर दिया। और निक्सन चाहते थे कि पश्चिमी पाकिस्तान की सैन्य सरकार को दो साल का समय दिया जाए। दूसरी ओर इंदिरा गांधी का कहना था कि पाकिस्तान में स्थिति विस्फोटक होती जा रही थी और जब हमारा पड़ोसी हो तो हमें एक तरह से चिंता होती है, वहां अगर कोई अशांति फैलती है, इस तरह की घटनाएं होती है तो यह स्थिति तब सही नहीं हो सकती और तब तक मुजीब को रिहा ना किया जाए और पूर्वी पाकिस्तान के निर्वाचित नेताओं से बातचीत ना शुरू की जाए। उन्होंने निक्सन से यह भी कहा कि अगर पाकिस्तान ने सीमा पर भारत में उकसावे की कार्रवाई जारी रखी तो भारत बदले कार्रवाई करने से पीछे नहीं हटेगा। और आप देखेंगे भारत पर हमला हमला और युद्ध की शुरुआत। भारत तो बैठा ही था कि आप कुछ करिए, हम हस्तक्षेप करें, हमें एक कहने का मौका मिल जाए कि हमारे ऊपर हमला किया है, तो ये मौका मिल जाता है। पूर्वी पाकिस्तान संकट विस्फोटक स्थिति तक पहुंच गया और पश्चिमी पाकिस्तान में बड़े बड़े मार्च हुए और भारत के खिलाफ सैन्य कार्रवाई की मांग की गई। दूसरी तरफ भारतीय सैनिक पूर्वी पाकिस्तान की सीमा पर चौकसी करते हुए थे, यानी कि आप देखिए बांग्लादेश की। और 23 नवंबर 1971 को पाकिस्तान के राष्ट्रपति याह्या खान ने पाकिस्तानियों से युद्ध के लिए तैयार रहने को कहा और 3 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान की वायुसेना ने भारत पर हमला कर दिया। यानी कि अब हमसे, हम लोग पहले बड़े शांति प्रिय आदमी हैं, आप लोग कुछ भी बोलते रहिए बाहर से, अगर आप लोगों ने पहले से आप शुरू किया तो आप देखिए हम लोग फिर जवाब भी अच्छा देते हैं। और पाकिस्तान ने जब भी आप देखिए इस तरह की हरकतें की है उसे मोहे की खानी पड़ी।
और भारत के भारत के अमृतसर और आगरा समेत कई शहरों को निशाना बनाया गया। इसके साथ ही 1971 की भारत पाकिस्तान युद्ध की शुरुआत होती है और 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान की सेना के आत्मसमर्पण और बांग्लादेश के जन्म के साथ युद्ध का समाप्त हो जाता है। 16 दिसंबर को आप देखिए जो पाकिस्तान की सेना थी वो आत्मसमर्पण कर देती है और एक नया देश बांग्लादेश बनकर सामने हमारे आता है। ये आप देखिए बांग्लादेश बन जाता है। ये आत्मसमर्पण किया हुआ है, ये हस्ताक्षर किए हुए हैं, दिखाई दे रहा है। ढाका इसकी राजधानी है बांग्लादेश की। तो ये कहानी है बांग्लादेश के बनने की। और एक हमारा पड़ोसी और बढ़ गया जो बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। और पश्चिम बंगाल का आप देखते हैं बड़ा हिस्सा आप देखते हैं कि बांग्लादेश से लगता है, ठीक है। और त्रिपुरा जो हमारा है इसे तो बांग्लादेश तीनों तरफ से घेरे हुए हैं, देख लीजिए। चलिए, तो इस तरह की घटनाओं के बारे में आप लोग एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा, जानते रहा करिएगा, पढ़ा करते रहा करिएगा, ठीक है।